तो दोस्तों civil site visit चैनल में स्वागत है आपका। तो आज की वीडियो जो रहने वाली है, एक site engineer जो होता है उसकी क्या क्या काम होते हैं, उसको क्या क्या आना चाहिए, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, या quantity surveyor जो होता है उसको क्या क्या आना चाहिए, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो मैं बताऊंगा। तीसरी चीज़ मैं बताऊंगा कि कोई भी इंटरव्यूअर है, कोई कंपनी आपसे क्या डिमांड करती है, आप में स्किल के साथ क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। ये तीन चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। कोई भी वीडियो देखते हो, भले मैं किसी कोर्स के बारे में लाता हूँ या कुछ इंस्टीट्यूट के बारे में लाता हूँ, हर वीडियो में आपके लिए नॉलेज होता है। तो वीडियो ये सोच के मत छोड़ा करो कि कोर्स बताएंगे सर, कोर्स भी वही लाता हूँ जो आपके लिए बेनिफिशियल होते हैं, जो कम प्राइस में होते हैं या फ्री होते हैं, Coupon Code होता है। तो आज भी दस Coupon Code लाया हूँ site engineer course और किसके, quantity surveying course के, लेकिन उसके साथ साथ आपको मैं स्किल और टिप्स भी बताने वाला हूं। तो कंप्लीट वीडियो देख लो, पाँच से छः मिनट में आपके लेता हूं और पाँच से छः मिनट में नॉलेज भी मिलता है और काफ़ी बेनिफिशियल चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली चीज़ मैं बात करूं, इस समय इंडस्ट्री में जो हॉट डिमांड होती है कंस्ट्रक्शन में, सबसे पहले फ्रेशर्स को एज ए site engineer लिया जाता है। फिर दूसरी जॉब जो रहती है quantity surveyor या बिल्डिंग इंजीनियर, अलग अलग पोस्टें भी आती हैं, same as a quantity surveyor he bill भी करता है। तो ये दो पोस्टें साइट पे आती हैं। CMTI इंस्टीट्यूट है जो, जो आपको सिखाने वाला है और इनके पास हंड्रेड प्लस ओपनिंग भी है इंजीनियर्स के लिए, उसी में site engineer और क्यूएस इंजीनियर भी रहती है। ये नहीं बोल रहा हूँ कि कोर्स लोगे तो आपकी जॉब लग जाएगी, कुछ ऐसा ना मैं बोल रहा हूँ, यहाँ इंस्टीट्यूट बोलता है। तो ये आपके पास मौका है सीख के और जॉब के चांसेस प्लेसमेंट असिस्टेंट आपको मिलने वाला है। मैं आपको आगे बताने वाला हूँ क्या क्या एक Civil Engineer को आना चाहिए, लेकिन उससे पहले कोर्स की हम बात कर लेते हैं। Site engineer course जो रहने वाला है, दोनों को कॉम्बो आपके लिए लाया हूँ, site engineer plus quantity survey course. Combo course रहेगा सिर्फ सेवन फिफ्टी में ये कोर्स मिलेगा। एक्चुअल प्राइस दोनों को अगर हम गिने तो छः हज़ार रुपये का ये कोर्स होता है। कितना? सिक्स थाउजेंड का ये कोर्स होता है। लेकिन पहले दो दस बच्चे होंगे उनको सिर्फ सेवन फिफ्टी में ये कोर्स मैं प्रोवाइड करूंगा। दस बच्चों को Coupon Code दूंगा मैं, तो Coupon Code रहेगा CMTI, ठीक है। आपके लिए Coupon Code रहना है CMTI। उसमें आपको आ, certificate भी मिलेगा और सीखने को भी मिलेगा, क्योंकि आपको सिखाएगा कौन, पहले ये सुन लीजिए, सिखाएगा जिनको फोर्टी प्लस का एक्सपीरियंस है और फोर्टी प्लस का एक्सपीरियंस जिनको है। अगर चालीस साल किसी को किसी फील्ड में नॉलेज हो, उससे आप दस मिनट भी बैठोगे ना उसके पास, वो इतनी चीज़ें आपको सिखा देगा जो आप किसी पाँच से दस साल का एक्सपीरियंस है वो नहीं सिखा पाएगा। तो चालीस साल का एक्सपीरियंस है, काफ़ी चीज़ें आप सीखने वाले हो। अभी मेन बात आती है site engineer के लिए स्किल्स क्या होती हैं, क्या क्या उसको आना चाहिए। तो अ, सबसे पहली चीज़ है, जितने भी टाइप के डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर, उसके बारे में उसको पता होना चाहिए, नीचे फुटिंग से लेके सब स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर, ठीक है। नेक्स्ट ड्राइंग की स्टडी उसको आनी चाहिए, ड्राइंग रीडिंग कैसे करनी है, क्योंकि सारा काम हमारा ड्राइंग रीडिंग पे डिपेंड है। प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूशन का प्लान, मतलब स्टार्टिंग से प्रोसीजर्स हो गए, लेकिन उसको नॉलेज होना चाहिए आगे आगे क्या काम होने वाला है, पूरा प्लान उसके पास होना चाहिए। सीक्वेंस, कंस्ट्रक्शन का सीक्वेंस उसको पता होना चाहिए, पहली चीज़ कौन सी होगी, फिर उसी बेसिस पर प्लानिंग और सब चीज़ें कर सकता है। कंस्ट्रक्शन की मेथोडोलॉजी, प्रोसीजर वगैरह सब चीज़ें।
स्केड्यूल, डिटेल कंस्ट्रक्शन के स्केड्यूल उसको पता होना चाहिए, रिसोर्स रिक्वायरमेंट के बारे में उसको नॉलेज होना चाहिए, site logistic plan, infrastructure facilities के बारे में, स्ट्रक्चर वर्क जो भी फाउंडेशन, कॉलम, वॉल, स्लैब उसके बारे में, फिनिशिंग का knowledge, masonry, plastering, flooring, joinery, painting इसके बारे में, एमईपी का, इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग का वर्किंग मुश्किल होता है साइट इंजीनियर्स के लिए, क्योंकि डिग्री के दौरान इतना कुछ नहीं होता, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये उसको आनी चाहिए। पीएबी वर्क जो रहता है, प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग जो फैब्रिकेशन वर्क रहता है, स्ट्रक्चर इरेक्शन उसकी कैसे करनी है, वो सब चीज़ें एक site engineer को आना चाहिए। क्यूएस और बिल्डिंग इंजीनियर को क्या, ड्राइंग रीडिंग तो आनी आनी चाहिए मस्ट, ठीक है। फिर जो डिटेल मेजरमेंट की जाती है ऑटो कैड की हेल्प से, वो कैसे करते हैं ऑटो, क्योंकि आजकल सब कुछ ऑटो कैड से किया जा रहा है, ईजी हो गया, लेकिन वो आपको आना चाहिए। फिर जो आईएस कोड जो हमें सब कुछ मोड ऑफ मेजरमेंट है उसने सब बताया कि कैसे मेजरमेंट करनी है, क्योंकि हर चीज़ का अलग मेथड होता है मेजरमेंट का, वो आपको पता होना चाहिए। बीबीएस बार बेंडिंग स्केड्यूल जो होता है वो कैसे बनाना वो आपको आना चाहिए। जो स्टैंडर्ड कोएफिशिएंट होते हैं अलग अलग वर्क के लिए, प्रोडक्टिविटी निकालने के लिए, या थंब रूल बोल लो या कोफिशिएंट्स जिनकी हेल्प से वर्क होता है सब कुछ, वो आपको आना चाहिए। बिल ऑफ क्वांटिटीज बीओक्यू आपको पता होना चाहिए, स्पेसिफिकेशंस आपको पता होना चाहिए, रेट एनालिसिस कैसे बनाते हैं किसी वर्क का वो आपको आना चाहिए, कॉस्ट एस्टिमेशन कैसे करनी है बीओक्यू आइटम का, ये सब चीज़ें आप आनी चाहिए। और स्किल्स तो हो गई, स्किल तो डिमांड करती है, लेकिन इंडस्ट्री में आपका जो एकेडमिक रिकॉर्ड भी अच्छा होना चाहिए ना, कि आपने uh, क्या आता है, डिग्री की है बस डिग्री ना, ऑटो कैड्स कोर्सेज जो लिए स्किल्स वो आपको होने चाहिए। आप में सीखने की पावर दिखनी चाहिए उनको, आपको नॉलेज होना चाहिए सब्जेक्ट का, जहाँ जिस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, और इंटरेस्ट दिखना चाहिए इंटरव्यूअर को, और कमिटमेंट दिखना चाहिए नहीं सर मैं कर दूंगा ये है वो नहीं। सेल्फ इनिशिएटिव होना चाहिए, गुड कम्युनिकेशन स्किल उसकी होनी चाहिए, अडेप्टेबिलिटी विद द टीममेट्स, मतलब एक बंदा ऐसा होना चाहिए कि जो टीममेट्स के साथ मिल जाए, जैसा भी सिचुएशन हो जो भी हो वो कर ले। फिर पोटेंशियल होना चाहिए कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिस, फिर गोल की तरफ आपका एम होना चाहिए। ये इंटरव्यूअर को आपको पॉजिटिव, सिंपल भाषा में बताऊँ, पॉजिटिविटी प्लस कॉन्फिडेंस प्लस आपको स्किल्स, ये तीन चीज़ें होंगी आपको जॉब मिलेगी। तो ये सब स्किल्स आप कहाँ से ले सकते हो, तो ये स्किल आपको जहाँ से भी मिलती है ले लो, मैं ये बोलता हूँ। लेकिन अगर नहीं कुछ हो रहा है, नहीं बन रहा है जुगाड़, तो इससे अच्छा CMTI से अच्छा नहीं मिलेगा आपको सीखने का, क्योंकि एक्सपीरियंस टीचर है, कम प्राइसेस में कोर्स, फ्री कोर्सेज आपके लिए लाते रहते हैं। तो CMTI हेल्प कर रहे हैं बच्चों को। देखो इनका एक लोगो जो है वो काफ़ी अच्छा मेरे को प्यारा लगता है, इन्होंने लिखा है गेन योर एक्सपीरियंस, तो वही चीज़ है, अगर एक्सपीरियंस गेन आप कर लोगे तो आप लाइफ में सब कुछ पा लोगे, ठीक है। तो इनकी जो ऐप है 4.9 की रेटिंग है, तो उसको भी ज़रूर डाउनलोड करके रखिए, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, दोस्तों के साथ शेयर करोगे तो आपको Credit पॉइंट मिलते हैं। फिर अगर हम बात करें इनकी जो ट्रेनिंग है, CACM प्रोग्राम जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, जो आपको हाइब्रिड मोड है, ऑनलाइन भी सीख सकते हो, साइट पे भी जाके सीख सकते हो।
उस कोर्स की हेल्प से काफ़ी बच्चे प्लेस्ड भी हुए हैं। तो जो ट्रेनिंग सोच रहे हैं कि हमें फील्ड पे जाके ट्रेनिंग करनी है तो वो भी ज्वाइन कर सकती है C S C M course, certificate course on advance construction management. तो एक जुलाई से ये भी स्टार्ट होने वाला है, बारह हफ्ते का रहेगा, चार दिन, चार घंटे डेली आपको पढ़ाया जाएगा, पंद्रह सौ प्लस प्लेसमेंट है, दस हज़ार बच्चे ट्रेन हो चुके हैं। तो जल्दी जाके इसके लिए भी एनरोल कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है और व्हाट्सएप नंबर आप सामने देख रहे हो। Thank you guys.